Hello friends, welcome to my YouTube channel आज शुरू करेंगे हैं मैं exercise 10.1 से question number 4 Draw the front view, side view and top view of the given objects यहाँ पर आपको कुछ objects दे रखें यह इनका आपको front view draw करना है, side view draw करना है और top view draw करना है सबसे पहले देखिए a military tent यह एक tent है इस tent को आप तीन तरह से देख सकते हैं जब आप front से देखेंगे तो आपको यह दिखेंगा side से देखेंगे तो यह दिखेंगा और जब top से दिखेंगे तो आपको यह दो face दिखाए देंगे उधर उधर अब मैंने यह draw करके रखें हुए हैं इनके जो तीनो views हैं आप ज़रा ध्यान से देखना देखेंगे जब front से देखेंगे तो सिर्फ आपको यह triangle ट्राइंगल दिखाए देगा और यह बीच की यह जो vertical line है यह भी दिख जाएगी तो यह इसका front view हुआ जब side से देखेंगे यहां से तो यह थोड़ा सा आपको इस तरह से दिखाए देगा हलका सा parallelogram type का यह इसका side view है जब top से देखेंगे आप तो यह जो tent है इसके एक तो यह वाली side दिखाए देगी और इधर वाली side भी दिखाए देगी यह इसकी roof है ना तो उपर से यह दोनों दिखाए देगी आपको यह इसका top view है तो तीनों views हुए इसके यह length है तो length में क्या होगा यह थोड़ा सा लंबा होगा और यह इसके legs है तो front view इसका यह आएगा इसके side view में यह इसकी breadth है legs की length सेम रहेगी बस इसकी चोड़ाई जो वो थोड़ी सी कम हो जाएगी यह इसका side view है जब top से आप इसे देखेंगे तो top से आपको एक rectangle की तरह का दिखाई देगा क्योंकि यह rectangular table है तो आपको ऐसे draw कर देना है इसके बाद figure देखिए a nut यह एक बट्टा है अब इसे देखें आप यहाँ पे पहले पढ़े क्या लिखा हुआ है front यहाँ से आपको front देखना है जब आप इसका front देखेंगे तो front से आपको यह 3 faces दिखाई देगे जैसे मैंने यहाँ पे यह draw की है इसके 6 face है यह hexagonal है इसके 3 face है जब front से आप देखेंगे तो आपको इसके 3 face दिखाई देगे एक तो बिलकुल सामने वाला बिलकुल पूरा दिखाई देगा और side वाले थोड़े से थोड़े से ऐसे दिखाई देगे और जब आप इसको side से देखेंगे side से भी आपको यह 3 face दिखाई देगे एक बीच वाला पूरा दिखाई देगा और यह थोड़े से ऐसे angular type में दिखाई देगे तो इसका front view और इसका जो side view है वो बिल्कुल एक जैसा ही होगा अब इसके top पे देखिए, top देना है इसको उपर से जब उपर से आप इसे देखेंगे तो आपको इस तरह से दिखाई देगा पूरी की पूरी 6 faces दिखाई देंगे, 6 sides इसकी पूरी दिखाई देंगे आपको जो भी उपर है वो सारा exact ऐसे दिखाई देगा तो ये है इसका top view, चले next figure देखिए, a hexagonal block ये एक block है और hexagonal लई है, यहाँ पे front लिखा हुआ है तो पहले front ही देख लिए, इसका front view कैसा होगा जब आप इसे front से देखेंगे, तो पूरी की पूरी ये जो 6 sides से ये दिखाई देंगे 1, 2, 3, 4, 5, ये इसका front view है अब आते हैं top और side पे, इसका जो top और side view है वो बिल्कुल same होगा दोनों view एक जैसे होगे जब आप इसे top से देखेंगे, तो ये वाली जो side है ये आपको पूरी दिखाई देगी और ये जो दो 7 वाली है, ये थोड़ इसी ऐसे जुकी हुई दिखाई देगी तो बीच में पूरा rectangular दिखाई देगा आपको और दो side से इसकी थोड़ी सी ऐसे side में दिखाई देगी आप जब इसे side से देखेंगे आप, तो side वाली ये बिल्कुल जो बीच वाली है ये आपको पूरी दिखाई देगी और ये उपर वाली और ये नीचे वाली थोड़ी सी इस तरह से जुकी हुई दिखाई देगी तो ये इसके तीन व्यूज थे नेक्स फिगर देखें आप dyes है dyes पे top पे 2 है counting, front पे 3 है और side पे 1 है तो जो dyes होती है वो एक square की shape की होती है दिखेगा तो आपको square ही, अब जरह यहां से match करते है देखिए, ये front view कैसा होगा front view होगा, इसका front से आप देखेंगे तो यहां पे 3 dot दिखाई देगी तो जो 3 dot वाला जो face है, ये आपका front view है side में 1 dot है, तो जिसमें 1 dot है ऐसा square दिखाई देगा, एक dot दिखाई देगी जब आप इसको side से देखेंगे और top में, top में 2 dot है तो उपर से देखेंगे, आपको square दिखेंगा और 2 dots दिखाई देगी, ये इसका top view है next figure देखिए, a solid, इसको थोड़ा धियान से देखना ये, चलिए fell view देख लेते हैं इसका, ये देखिए front देखिए, front से जब देखेंगे, ये वाले दो दिखाई देगे आपको और ये जो इसके उपर है, इस तरफ, ध्यान देना, left side में left के उपर ये वाला x square दिखाई देगा, तो 2 तो ये देखेंगे और left में इसके उपर ये दिखेगा, ये इसका front view है, अब आएए side view पे side view में, जब side से देखेंगे, एक तो ये वाला आपको face दिखेगा square और एक इसके पीछे है जो दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पर है, ये दिखेंगे और ये बिलकुल सीधे ऐसे दिखाई देंगे, और इनके उपर, यानि जो अगले वाले के उपर एक box और चड़ा हुआ है ये रहा, तो ये वाला face दिखाई देगा, तो ये ये वाला face है तो जब side से देखेंगे, तो आपको दो तो नीचे दिखाई देंगे, और एक उपर दिखाई देगा, उस तरफ अब top पे आईए, top पे, जब top से आप देखेंगे, तो left side पे मेरे पर धियान दीजिए left side में आपको दो face दिखाई देगे, एक तो ये वाला दिखेगा, और एक ये वाला दिखेगा, तो ये मैंने left में इस तरह बनाई है, दो और right में इस तरफ, यहाँ पे मेरी तरफ, ये वाला face दिखाई देगा, ये, तो जब top से आप देखेंगे, तो left में ऐसे तो दो ब्लॉक दिखेंगे आपको, और यहाँ पर एक ब्लॉक ये वाला दिखेगा, ये इसका top view है, तो किसी भी solid के, आप views बना सकते हैं, उसकी figure को imagine करके, उसको ध्यान से देखके, तो इस question में आपने यही सीखा, किसी भी object का, जो top view है, front view और वो जो side view है, वो हम कैसे analyze करते हैं और उसको draw करना, आपने सीखा, तो इस video में बस इतना ही, next questions के लिए next video में मिलते हैं, तब तक के लिए good bye